अपने युवा जो हैं बहुत भटक गए हैं अपने तरफ के जो भी युवा हैं।
गरीबों के लिए क्या निहायत आप करते हैं?
नहीं, मेडिकल कॉलेज बन भी रहा है इनफैक्ट अपने ज़िले में।
नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त मनीष और आप देख रहे हैं best news india. अभी मैं मौजूद हूं पडरौना विधानसभा के खिरिया टोला में ekta hospitol पे मैं मौजूद हूं और मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अनवर जी। मैं बता दूं कि डॉक्टर शब्द एक ऐसा श- आ, नाम है जिसको भगवान का दूसरा स्वरूप देखा जाता है, तो उसी के बारे में मैं इनसे बात करने के लिए आया हूं। तो सबसे पहले मेरे चैनल में आपको स्वागत है सर।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और आप आप हमारे यहाँ आए इसके लिए भी आपको सहृदय धन्यवाद। और आपका काफ़ी चर्चा मैं सुना हूँ, काफ़ी लोगों का आप इंटरव्यू करते हैं, तो इसी सिलसिले में यहाँ भी आए, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको।
जी।
जी आ, मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद अनवर है। आ, मैं एज एम डी फिजिशियन अपने हॉस्पिटल को चला रहा हूँ और लगभग नौ महीने नौ दस महीने हो गए अपने हॉस्पिटल को चलाते हुए। मैं मनसा छापर ग्राम सभा खेसिया से बिलोंग करता हूँ और यहाँ सेवा लगातार सेवा जारी है। यहाँ पे एक तो हॉस्पिटल खिरिया टोला सैनिक धर्म कांटे के पास जो है पडरौना विधानसभा में है।
और सर, मैं जानना चाहूँगा कि आपके हॉस्पिटल में क्या-क्या सुविधाएं उपलब्ध है ताकि जो भी पेशेंट आपके यहाँ आते होंगे उनको किसी प्रकार कोई दिक्कत नहीं होता होगा अ, दवा कराने में, तो क्या-क्या सुविधाएं उपलब्ध है आपके पास?
देखिए, हमारे यहाँ एक तो डे केयर में रहता है, इमरजेंसी ट्वेंटी फोर आवर रहता है और ओपीडी छः दिन ओपीडी रहता है संडे छोड़ के, बाकी पैथोलॉजी की व्यवस्था है और आईसीयू का प्रो, प्रोग्राम चल रहा है क्योंकि इधर क्रिटिकल पेशेंट जो भी आते हैं हमें दूसरे जगह भेजना पड़ता है, जिससे मरीजों का काफ़ी नुकसान होता है।
जी।
और कोई भी इस स्तर का अस्पताल नहीं है पडरौना विधानसभा क्षेत्र में जो क्रिटिकल केयर के जो पेशेंट होते हैं उनको हैंडल कर सके। तो इसका प्लान हम लोग के दिमाग में चल रहा है, अभी जितना जल्दी पॉसिबल हो सकता है इसको आगे ले आगे तक लेके जाया जाएगा। अभी एक ट्रायल फेज में हम लोग चल रहे हैं पडरौना में, तो इसको काफ़ी आगे बढ़ाने का मन है।
जी। जी।
जी।
और सर, मैं जानना चाहूँगा कि आपका फीस कितना लगता है?
मेरा हफ्ते में मैं एक दिन फ्री देखता हूँ बुधवार को, बुधवार को कोई फ़ीस नहीं लगता है। और महीने के जैसे मैं देखा था यहाँ पे जब मैं आया तो मेरे पास सांस के बहुत ज़्यादा रोगी आने लगे थे, जैसे सांस फूलना जिसको हम लोग अपने भाषा में सी ओ पी डी अस्थमा बोलते हैं, तो इसके काफ़ी पेशेंट थे।
जी। जी।
तो दिमाग में मेरे आया कि दो दिन कम से कम इनको फ्री में, महीने का दो दिन फ्री में इनका जांच भी होता है और फ्री में इलाज होता है पूरा इनका, जो भी सांस वाले पेशेंट होते हैं।
जी। जी।
और बाकी हमारे यहाँ डायबिटिक का, मिर्गी का, ये सी ओ पी डी अस्थमा का और डाइजेस्टिव डाइजेस्टिव सिस्टम का जो भी दिक्कतें होती हैं, पाचन क्रिया से जो भी समस्याएं होती हैं, उन सबों का सकुशल निदान किया जा रहा है।
जी।
जी।
फीस फीस मैंने आपसे पूछा कि आपका फीस।
हाँ, फ़ीस मेरा ती, तीन सौ रुपया है और हफ्ते में एक दिन फ्री रहता है।
जी। जी।
जी।
तो सर आपका जैसे आपने बताया कि तीन सौ रुपया फ़ीस है, मैं जानना चाहूँगा कि आपके यहाँ तो गरीब भी लोग आते होंगे दवा कराने के लिए, तो उन गरीबों के लिए क्या निहायत आप करते हैं?
जी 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 जी। निहायत क्या, उनको तो फिर देखा जाता है, जैसे बहुत ही जो गरीब पेशेंट होते हैं उनको फ़ीस भी वापस कर दिया जाता है और दवा में जो भी डिस्काउंट हो सकता है वो किया जाता है। किसी किसी को वैसे भी दे दिया जाता है, दवा फ़ीस सब कुछ फ्री रहता है उनके लिए।
जी। जी।
हम्म।
आ, देखा जाता है कि जब इंसान कामयाब हो जाता है तो अपने जो समाज जिस समाज से वो इंसान उठा रहता है उस समाज को भूल जाता है, तो इस पे आप क्या कहना चाहेंगे समाज को लेकर के?
देखिए ये देखिए डिपेंड करता है कि आप कहाँ से उठे हैं, किस तरह से ऊपर उठे हैं।
जी।
अगर आ, देखिए आप आसमान तक छू लें लेकिन आपको ज़मीन नहीं छोड़ना चाहिए।
जी।
हमेशा अपने ज़मीन से जुड़े रहिए और जो परिस्थिति आपके सामने रही थी उसको आप कंटिन्यू याद करते रहिए।
जी।
आपके साथ छोटे लोग भी रहे, बड़े लोग भी रहे, तो कभी भी ये नहीं सोचना है कि हमारे पास गरीब मरीज आता है तो उसको भी करना नहीं। गरीब है, ऊपर वाले ने आपको दिया है तो उसका बिल्कुल मदद करना चाहिए, शत प्रतिशत मदद करना चाहिए।
जी।
जहाँ तक पॉसिबल हो फ्री ऑफ कॉस्ट सारी चीज़ें हो जानी चाहिए।
जी। सर क्या आपको ये नहीं लगता है कि अपने ज़िले के बच्चे और किसी को डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, तो आपको ऐसा नहीं लगता है कि आपके यहाँ भी इस ज़िले में भी मेडिकल कॉलेज होना चाहिए ताकि बच्चे दूर जा कर के न पढ़े, अपने ही क्षेत्र में पढ़े, ताकि उनकी पैसे की बचत हो?
हम्म।
तो ऐसा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए?
बिल्कुल होना चाहिए और निश्चित रूप से होना चाहिए। इसके लिए हम लोग काफ़ी स्टेट लेवल पे प्रयास कर चुके हैं और प्रयास करने के बाद मेडिकल कॉलेज बन भी रहा है इनफैक्ट अपने ज़िले में।
जी।
और एक हम लोग और प्रयास कर रहे हैं, चूँकि मैं आईएमए से जुड़ा हुआ हूँ, इंडियन मेडिकल एसोसिएशन से जुड़ा हुआ हूँ, तो उसमें सारे डॉक्टर्स लोग मिल के एक प्रस्ताव दिए हुए हैं एक बढ़िया कैंसर का हॉस्पिटल खोलने के लिए, और जिसमें सारी सुविधाएं हों, सीटी स्कैन, एमआरआई वगैरह, जिससे कि जो गरीब पेशेंट हैं लखनऊ, दिल्ली, बनारस, इस जगह जाने से उनको तो किराया भाड़ा भी ज़्यादा लग जाता है, तमाम परेशानियाँ झेलनी पड़ती हैं, ट्रॉमा सेंटर भी नहीं है, तो इस पे पहल चल रही है।
जी। जी। जी।
अब जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी ये हो सकता है, ट्रॉमा सेंटर और कैंसर इंस्टीट्यूट बन सकता है।
जी। एक और सवाल रहेगा आपसे कि क्योंकि हम देखते हैं कि तमाम युवा तैयारी करते हैं, उनका ये सपना रहता है, सोच रहता है कि हम भी इस फील्ड में जाएं, इस फील्ड में जाके कामयाब हो पाएँ, लेकिन कुछ दूरी तक चलते हैं, अब जिस वजह से भी वो कामयाब नहीं हो पाते हैं, तो उन युवाओं के लिए आप क्या कहना चाहेंगे जो युवा तैयारी करते हैं, छोड़ देते हैं, नाकामयाब हो जाते हैं, हार मान लेते हैं, तो इस पर आप क्या कहना चाहेंगे, उन युवाओं को क्या संदेश देना चाहेंगे आप?
देखिए, जो सफलता की कहानी होती है उसमें आप ये नहीं कह सकते कि कौन सफल कौन असफल। जो संघर्ष करेगा, अपने एक लक्ष्य को भेदेगा और उस लक्ष्य पे डटा रहेगा, मतलब निरंतर प्रयास करना, ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि होती है।
जी। जी।
आप किसी चीज़ को पाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको निरंतर प्रयास करना, मतलब कंटिन्यूटी बनी होनी चाहिए लगातार। अभी अपने युवा जो हैं बहुत भटक गए हैं, अपने तरफ के जो भी युवा हैं, मैं बहुत सारे युवाओं को देखता हूँ कि अपने डिस्ट्रिक्ट के, अब दूसरे डिस्ट्रिक्ट का पता नहीं, लेकिन अपने डिस्ट्रिक्ट के जो युवा हैं बहुत भटक चुके हैं।
जी।
लेकिन इसी में से कुछ बहुत सारे होनहार हैं जो अच्छे अच्छे जगह पे नाम कर रहे हैं। तो उन युवाओं से जो भटक जा रहे हैं उनको ये एक जो भी करें, मतलब निरंतर प्रयास करते रहिए, मिलना है।
जी।
जिस तरह जिस हिसाब से आप संघर्ष करेंगे उस हिसाब से आपको परिणाम मिलेगा, अच्छे अच्छे पोस्ट पे जाएंगे, अच्छा नाम करेंगे।
जी।
जी।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सर को। और जैसे इन्होंने बताया कि गरीब लोग भी इनके यहाँ आते हैं, उनके यहाँ निहायत रहती है और हफ्ते में एक दिन फ्री इलाज यहाँ पे होता है। और ऐसे हॉस्पिटल और ऐसे डॉक्टर को मैं सत सत नमन करना चाहता हूँ, क्योंकि हर जगह पे बड़े स्तर पे जो डॉक्टर हैं और वो इस तरीके से अपने यहाँ नहीं करते हैं, लेकिन जो छोटे स्तर के डॉक्टर हैं शुरुआत कर रहे हैं, ऐसे डॉक्टर को मैं फिर से आ, कहना चाहूँगा कि आ, हर लोग इस तरीके से अगर करना शुरू कर दे तो गरीब लोग भी अपनी आ, जो परेशानियां हैं, जो भी आ, उनके साथ दिक्कतें हैं, वो समाधान होगा। बाकी आ, इनकी विचार बहुत अच्छा लगा, समाज के लिए भी इन्होंने काम करते हैं और जैसे युवाओं के लिए भी इन्होंने बताया कि बहुत सारे युवा जो होते हैं कुछ दूरी चलते हैं वो मंजिल से भटक जाते हैं, तो ऐसे युवाओं को इन्होंने संदेश दिया है कि एक लक्ष्य टारगेट बना कर चलिए ताकि आप उस पर काम कीजिए, ताकि आपको सफलता मिले। आपको रुकना नहीं है, थकना नहीं है, निरंतर आपको चलते रहना है, प्रयास करते रहना है। बाकी आपको फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।